दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहाँ पर दोस्तों ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर ने कोलकाता नाइट राइडर्स की उड़ाए परखच्चे खेली ऐसी पारी देखकर सब हैरान हो गए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आईपीएल 2020 का सोलह मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला गया और दोस्तों, इस मुकाबले में बेहतरीन तरीके से दिल्ली कैपिटल्स की तरफ़ से ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है और ऐसी पारियाँ खेली है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएँगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से विस्तार से बताएँगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, आज की इस वीडियो का लाइक टारगेट सिर्फ़ एक हज़ार लाइक का है तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज आईपीएल 2020 का सोलह मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जा रहा है। दोस्तों, यह मुकाबला शारजाह के इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेला जा रहा है। दोस्तों, इस मुकाबले में कोलकाता नाइट राइडर्स के कप्तान दिनेश कार्तिक ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। दोस्तों, पहले बल्लेबाजी करने उतरी दिल्ली कैपिटल्स की टीम की शुरुआत धांसू रही। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स के दोनों ही सलामी बल्लेबाजों ने टीम को बेहतरीन शुरुआत दिलाई। दोस्तों, पहले छह ओवर के पावर प्ले में दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने एक विकेट के नुकसान पर सत्तावन रन बनाए, जिसमें दोस्तों पृथ्वी शॉ ने नाबाद इकतीस रन बनाए तो वहीं पर दोस्तों शिखर धवन छब्बीस रन बनाकर पवेलियन लौट गए। उसके बाद दोस्तों पृथ्वी शॉ और श्रेयस अय्यर ने दिल्ली कैपिटल्स की पारी को संभाला। जी हाँ दोस्तों, धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए दिल्ली के स्कोर को आगे भी बढ़ाया। दोस्तों, उसके बाद श्रेयस अय्यर ने बहुत ही शानदार तरीके से बल्लेबाजी करने का नमूना दिखाया। साथ ही में दोस्तों, यहाँ पर पृथ्वी शॉ ने शानदार तरीके से बल्लेबाजी करते हुए इकतीस गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया। दोस्तों, तेरह ओवर की चौथी गेंद पर पृथ्वी शॉ कमलेश नगरकोटी की गेंद पर आउट हो गए। पृथ्वी शॉ ने अपने पारी में इकतालीस गेंदों में चार छक्कों की मदद से छियासठ रन बनाए और दोस्तों पवेलियन लौट गए। उसके बाद दोस्तों एक तरफ़ श्रेयस अय्यर तूफानी बल्लेबाजी कर रहे थे तो दूसरी तरफ़ दोस्तों उनका साथ देने आए थे ऋषभ पंत। जी हाँ दोस्तों, ऋषभ पंत तो कहाँ रुकने वाले थे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि ऋषभ पंत ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए हर किसी को हैरान कर दिया। दोस्तों ऋषभ पंत ने महज सत्रह गेंदों में एक छक्के की मदद से अड़तीस रन बनाए और आंद्रे रसेल के गेंद पर आउट हो गए। दोस्तों उसके बाद कप्तान श्रेयस अय्यर रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और छक्कों की बरसात करते जा रहे थे, छक्कों पर छक्के लगाने का प्रयास करते जा रहे थे। दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान श्रेयस अय्यर ने अड़तीस गेंदों में छह छक्कों की मदद से अठासी रन की बेहतरीन नाबाद पारी खेली और दोस्तों इस मैदान पर इतिहास रच दिया। जी हाँ दोस्तों, दूसरी तरफ़ सिमरन हेटमायर ने आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर हर किसी को हैरान कर दिया। दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने 20 ओवर के पारी में चार विकेट के नुकसान पर 228 रन बनाए। जी हाँ दोस्तों, आज के इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने यहाँ पर कोलकाता नाइट राइडर्स को बहुत विशाल लक्ष्य दे रखा है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर कोलकाता नाइट राइडर्स की गेंदबाजों की बात करें तो यहाँ पर पैट कमिंस ने चार ओवर में उन पचास रन दिए तो कोई भी विकेट हासिल नहीं किया। तो वहीं पर दोस्तों शिवम मावी ने तीन ओवर में चालीस रन दिए, वही दोस्तों उन्होंने कोई भी विकेट हासिल नहीं किया। तो वहीं पर दोस्तों वरुण चक्रवर्ती ने चार ओवर में उन पचास रन देकर एक विकेट हासिल किया है। तो दोस्तों सुनील नारायण ने दो ओवर में छब्बीस रन दिए हैं, आंद्रे रसेल ने चार ओवर में उनतीस रन देकर दो विकेट हासिल किए हैं। दोस्तों आज के इस मुकाबले में आंद्रे रसेल ने बहुत ही शानदार तरीके से गेंदबाजी करते हुए यहां पर ऋषभ पंत का विकेट चटका है। साथ ही में उन्होंने बेहतरीन तरीके से गेंदबाजी करते हुए सिर्फ उनतीस रन दिए हैं, दो विकेट हासिल किए हैं, सात की इकोनॉमी रेट के साथ उन्होंने गेंदबाजी की है। तो वहीं पर दोस्तों कमलेश नागरकोटी ने तीन ओवर में पैंतीस रन देकर एक विकेट हासिल किया है। तो दोस्तों आज के इस मुकाबले में कुछ इस तरह से पहली पारी में दिल्ली कैपिटल्स का धमाल मच गया है और इससे में दोस्तों आप देखने वाली बात होगी कि कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम किस तरह से बल्लेबाजी करती है। दोस्तों आपको क्या लगता है आज का यह रोमांचक मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी, दिल्ली की टीम जीतेगी या फिर कोलकाता की टीम जीतेगी? उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दे। साथ ही में दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर खबर पाने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों उसके बाद घंटे वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।